ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। राजनीति के चाणक्य और जादूगर कहे जाने वाले मुख्यमंत्री अशोक गहलोत का आज इकहत्तरवां जन्मदिन है। ऐसे में पत्नी सुनीता गहलोत ने सीएम को बधाई दी। इस मौके पर मुख्यमंत्री निवास पर जन्मदिन की शुभकामनाएँ देने लाखों का तांता लगा। दूसरी ओर प्रदेश भर में कार्यकर्ता रक्तदान शिविर लगा, गरीबों को भोजन वितरित किया जा रहा है। वहीं आज सीएम को मिले स्मृति चिन्ह और उपहारों का शाम को ऑक्शन होगा। गौरतलब है कि 3 मई उन्नीस सौ इक्यावन को जोधपुर के लक्ष्मण सिंह गहलोत के घर पैदा हुए अशोक गहलोत के बारे में किसी को नहीं पता था कि यही अशोक गहलोत आगे चलकर Rajasthan ही नहीं बल्कि देश की राजनीति में अपना एक अलग मुकाम बनाएँगे। अपने 50 साल के राजनीतिक जीवन में जो मुकाम अशोक गहलोत ने हासिल किया है वो मुकाम बहुत ही कम नेता हासिल कर पाए हैं। छात्र जीवन से ही महात्मा गांधी के विचारों से प्रभावित होकर समाज सेवा में जुटे गहलोत इंदिरा गांधी के कहने पर कांग्रेस में आए और उसके बाद उन्होंने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। अशोक गहलोत के पिता लक्ष्मण सिंह का लक्ष्मण सिंह एक जादूगर थे। गहलोत खुद भी कई बार ऐसा कह चुके हैं कि अगर वो राजनीति में नहीं आते तो आज जादूगर होते।